नमस्कार आप देख रहे हैं News Wall India, मैं हूँ आपके साथ जुहेजिंग आगे की कारवाई में जुट गई है बढ़ते हैं अगली खबर की ओर मामला काशिपूर का है जहां तेंदूओं नी आतंक मचा रखा है रहायश इलाकों को अपना निशाना बना कर छुपे ये तेंदूओं लोगों के पालतू जानवरों को अपना शिकार बना रहा है लोगों ने डर से अब शाम होते ही निकलना घर से बंद कर दिया है वहीं वन विभाग की टी में लगातार जनता से सतर्क रहने की अपील कर रही है तेंदुए को पकड़ने के लिए रैस्क्य ओपरेशन चलाया जा रहा है किला कलोनी है यहाँ पर कईवार टाइगर ने कुद्तों पर कईवार हमला कर चुका है तो कईवा उठाके भी ले गया यहां से और हम जब भी निकलते हैं अपर सब जने खट्टे होगे निकलते हैं निला नदी के किनारे पर कसम तो वहां पर गुल्दार के देखे जाने की सूशना चारत हुई और उनके पालतु कुते पर अटेक किया जो बच गया है तो अच्छा है कि कोई जनानी या कोई ऐसे नुक्सान नहीं हुआ है प्रयागराज से मानवत्ता को शर्मसार कर देने वाला एक वीडियो सामने आया है पोस्ट माटम के बाद शब को वापस ले जाने के लिए कहा गया काफी गुहार लगाने के बाद भी अस्पताल के तरफ से कोई मदद नहीं की गई और इसके बाद मा ने बेटे का शब कंदे पर रखकर पैदल भीगते हुए चलना शुरू कर दिया पिता जो है अपने बच्चे को कंदे पर लेग जा रहा है और रसा बताया जा रहा है उसका जो है उसकी मृत हो गए की बच्चे की और उसको किस तरह का शबाहन नहीं मिला तो यह अभी आपके माद्यम से मेरे संग्यान में आया हुआ है तो इसका एक उच्चसतरी इसकी एक जाँच करा ली जाएगी यदि जाँच में कहीं से भी कोई लैप्स आते हैं तो तरदायत निरदायत करा जाएगा और दंडात्मा कारवाई की जाएगी और कुसी भी शाँच की जो इसमें राहत के तहट अगर ये परिवार आएगा तो उसको राहत भी दिलवाई जाएगी अगली खबर शाह जहाँपूर से है जहाँ एक सिक्षन शंस्थान के प्रबंदग पर प्रधांज सिक्षिका के साथ दुषकर्म करने का आरोप लगाया गया है आरोप लगाने वाले सिक्षिका और उसके ब्लैक मेलर सहयोगियों के खिलाफ तिलहर थाने में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है आपको बता दे कि पिछले एक महीने से खुद को पिड़ित बताने वाले सिख्शी का अपने साथियों के साथ मिलकर साजिश के तहट वीरेश शर्मा को अपने प्रेम जाल में फसा कर ब्लैक मेल कर रही थी अभी के लिए इस बुलेजन में सिर्फ इतना ही देखते रही है न्यूस वाल्ड इंडिया